पहला कुश्यन है राम मंदिर का भूमी पूजन कब हुआ था तो राम मंदिर का भूमी पूजन ऑप्सन सी राइट होगा 2020 में राम मंदिर का भूमी पूजन हुआ था नेक्स कुश्यन देखेंगे दूसरा कुश्यन है निमली कितमे से कौन से आयोध्या के राम मंदिर का नि कि यौन अयुतिया के राम मंदिर का निर्माण कर रही है कुश्चन क्या है 넣 को इजाइन किस सी तयार किया है इस कुश्चन का राइट आंसर होगा ऑपसन डी राइट होगा चंदरकान्त वि सोमपूरा चंदरकार वि सोमपूरा है जुनोंने राममंदर के राममंदर के डिजाइन तयार किया है next question क्या है चोटा question है कौन सी नदी आयोध्या कि इतिहास की साक्छी मानी जाती है तो कौन सी नदी मानी जाती option A right होगा सरायू नदी सरायू नदी जो है आयोध्या की इतिहास की साक्षी मानी जाती है next question क्या है 5. स्री राम जन्म भूमी आयोध्या को और किस नाम से जाना जाता है तो इसको और किस नाम से जाना जाता है option B right होगा साकेत नाम से जाना जाता है आयोध्या जन्म भूमी को जटमा कोशन है आयोध्या की विवावित भूमी कौन सी इतिहासिक घटना से जुड़ी हुई है तो option C राइट होगा बाबरी मस्चित विद्वन से जुड़ी हुई है विवावित भूमी नेक्स कोशन के है साथमा कोशन है राम लला की नई मूर्ती की उचाई कितनी है तो राम लला की जो नई मूर्ती बनाए गए है उसकी उचाई कितनी है बी option right होगा इंक्यामन इंच इंक्यामन इंच जो है राम लला की नई मूर्ती की उचाई है नेक्स क्वेशन देखेंगे आटमा क्वेशन आयोध्या किस राज्य में इस्तित है तो आयोध्या जो है उत्तर प्रदेश राज्य में इस्तित है C ओप्सन राइट होगा नेक्स क्वेशन क्या है राम अंदिर की निव में इस्तिमाल किये गए काले पत्थर साली ग्राम की सिला का क्या महत्तो है तो क्या महत्तो है भगवान विश्नु का प्रतेख है बी ओप्सन राइट होगा भगवान विश्नु का प्रतेख है काले पत्थर यानि साली ग्राम सिल नेक्स्ट कुष्छिन क्या है दसमय कुष्छिन है स्री राम जन्म, भूमी तीर्-देश्ट्र के महासचीव कौन है? तो महासचीव कौन है? चंपत राई D option right होगा स्री राम भूमी जन्म भूमी तीर्द छेत के महा सचीव कौन है चमपत राय next question क्या है भावरी मस्जित तोड़ी गई थी उस समय उत्तर प्रदेश के मुख मंतरी कौन थे जब भावरी मस्जित तोड़ी गई थी उस समय के उत्तर प्रदेश के मुख मंतरी कौन थे C option right होगा कल्यान सिंग उस समय के मुख मंतरी थे next question क्या है राम मन्दीर के उचाई कितनी होगी जो राम मन्दीर बनेगा उसकी उचाई कितनी होगी तो A option right होगा 161 फट 161 फट जो होगी राम मंदिर के उच्छाई होगे next question क्या है next question है राम मंदिर में कितने खंबे होगे राम मंदिर में कितने खंबे होगे तो इस question का right answer option A right होगा 392 392 खंबे होगे राम मंदिर में next question क्या है राम मंदिर कितने मंडप होगे राम मंदिर में कितने मंदप होंगे तो राम मंदिर में पाच मंदप होंगे बी ओप्सन राइट होगा नेक्स कुश्चिन क्या है नेक्स कुश्चिन है आयोध्या में 22 जनवरी 2024 को जलने वाली अनोखी अगरबत्ती कितने फिट लंबी है तो कितने फिट लंभी है D..OPSON राइट होगा 108 फिट लंभी है 22 जिन्वरी को जो 2024 में जलने वाली अनुखी अगरवत्ती है Next question क्या है Next question है राम मंदिर का निरमाण किसके द्वारा कराया जा रहा है स्री राम जनुवब्हुमी 36.. कि स्थिधि को स्थिधि को स्थी 파 branche की प्राण पतिस्था आयोजन हो चुका है नेक्स क्या है राम लाला की प्राण पतिष्टा सुभ मूरत कितने समय का था तो कितने समय का था बी ओप्सन रैट होगा 84 सेकेंड का था मात्र 84 सेकेंड का था जो राम लाला की प्राण पतिष्टा का सुभ मूरत था ठेकना Qs. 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 Q option राइट होगा, 40 दिनों तक चली है, next question क्या है, बावरी मस्जिद कब बनाई गई थी, तो जो बावरी मस्जिद है, वो कब बनाई गई थी, C option right होगा 1528 में 1528 में बावरी मस्जिद बनाई गए थी Next question क्या है Next question है आयोध्या विवाद में Supreme Court ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था तो अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था 9 नौबर 2019 को A option right होगा 9 नौबर 2019 को आयोध्या विवाद में Supreme Court ने अपना अंतिम फैसला सुनाया था Next question क्या है हाल ही में किस इस्थान पर 4 लाख दिये जलाकर गिनीज बुक के नाम दर्ज कराया है तो C option right होगा आयोध्या में 4 लाख दिये जलाकर गिनीज बुक अपने नाम दर्ज कराया है आयोध्या की विवादित 2.71 एकड जमीन पर मंदिर के किंदर को मंदिर केंदर सरकार को ट्रेष्ट बनाने एवं मुस्लिमनों को 5 एकड भूमी मस्जित निर्माण हेतु आबंटित कराने का आधेस दिया है तो अनुछेद 142 यानि आर्टिकल 142 के तहत आयोध्या की विवादित 2.71 एकड जमीन पर मंदिर के लिए किंदर सरकार की ट्रेष्ट बनाने एवं मुस्लिमान को 5 एकड मस्जित बनाने के लिए आवंटित करने का आधेस दिया है आर्टिकल 142 के तहत नेक्स कुशिन क्या है नेक्स कुशिन है विवादित भूमी पर निर्मित बावरी मस्जित का ढ़ाचा कब तोड़ा गया तो कब तोड़ा गया 6 दिसंबर 1992 को यह उप्सन रहेट होगा 6 दिसंबर 1992 को तोड़ा गया नेक्स कुशिन क्या है आयोध्या राम मंदिर के लिए राम लला की मूर्तियों को किसने बनाया है तो किसने बनाया है राम लला की मूर्ति को अरोन योगी राज सी ओप्सन रहेट होगा अरोन योगी राज जो है उन्होंने राम मंदिर के राम लला की मूर्ति को बनाया है नेक्स कुशिन क्या है राम मंदिर का निर्मान करने वाले ट्रश्ट या समिति का क्या नाम है तो स्री रामजन भुमी तीर्थ छेतर यह option right होगा स्री रामजन मुont भुमी तीर्थ छेतर इसका ट्रष्ट का नाम है नेक्स कुशन क्या है आयोध्या के राम मंदिर को समर्पित इस मारक डाग टिक्टों की एक सिरीज किसने लॉंच की है तो बी ओप्सन राइट होगा प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने जो है राम मंदिर के समर्पित इस मारक डाग टिक्टों की एक सिरीज लॉंच की है राम मंदिर में Next question क्या है PM नरेंदर मोधी जी ने स्वक्षतीर्द इस्थानों के लिए एक अभियान की सुरुवात किये है तो हूँ इस question का right answer Option E right होगा स्वक्ष मंदिर स्वक्ष मंदिर अभियान की सुरुवात की है प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदीजी ने नेक्स्कूर्शन कैंए उत्तर प्रदेश के आयोध्या धाम जकसन रेल्वे स्टेशन का उद्हाटन किया गया है उप्सन सी राइट होगा पीवी नरसिंहा राव जी थे उस समय के प्राइम मिनिश्टर थे नेक्स कुश्चिन क्या है नेक्स कुश्चिन है योगी सरकार ने आयोध्या आने वाले परियाटकों को सुविधा प्रदान करने के लिए नेक्स कुश्चिन है आयोध्या एरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है आयोध्या एरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है महरसी वालमीक अंताराष्टी एरपोर्ट डी ओप्सन राइट होगा महरसी वालमीकी अंताराष्टी एरपोर्ट नेक्स कुश्चिन क्या है फैजावाद जक्सन का नया नाम क्या है तो फैजावाद जक्सन का नया नाम क्या है फैजावाद जक्सन का नया नाम आयोध्या कैंट है यह उप्सन राइट होगा next question क्या है next question है कौन सा महाकावे मुखरूप से भगवान राम और डूध्या से संबनदिद है तो C option राइट होगा 5000 निफारी 24 को जलने वाली एक अनोखी अगरबती जो है कितनी फिट लंबी है इस question का right answer आपको comment box में बताना है कि इस question का right answer क्या होगा ठीक ना आसा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो please इस वीडियो को like करे वो अपने उन दोस्तों को share करें जो competition exam की तैयारी कर रहें उनको इस वीडियो से काफी मज़त मिलेगी हमारे इस्टाग्राम पेजे critical study31 को भी आप follow कर सकते हैं और हाँ ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारी यूटूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद